Hello friends, bishttutorials में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू की खिचड़ी। इसके लिए हमने यहाँ पर आलू कट किए हैं, धनिया, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट, टमाटर और न्यूटेला। तो चलिए खिचड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है, उस पर हमने तड़का लगाया है जीरे और तेज़पत्ते का। तो जीरा हल्का ब्राउन होने हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और हरी मिर्च कटी हुई। इसके बाद हम इसे भी सुनहरा होने तक भूनेंगे। तो चलिए अब हम मसाला बना लेते हैं। यहाँ पर हम टमाटर में हमने धनिया पाउडर डाला है और उसके बाद हम इसमें मसाले और ऐड करेंगे। लाल मिर्च पाउडर, आप जितना तीखा खाना चाहते हो उस हिसाब से आप मसाले इस पर ऐड कीजिएगा। हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर हमने मसाले बना लिए हैं। हमारा प्याज जो अच्छे से सुनहरा हो चुका था उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं न्यूटेला। अब न्यूटेला को भी हम सुनहरा होने तक भूनेंगे, इसे हम फ्राई करेंगे। तो चलिए हमारी न्यूटेला भी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू। आलू को भी हम इस पर फ्राई कर लेते हैं। इसे हम पाँच मिनट इसी तरीके से चलाते रहेंगे और इसके बाद हम इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे जो कि हमने टमाटर में मिक्स करे थे। इसमें हम नमक भी ऐड कर देते हैं। हमारे न्यूटेला और आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और साथ में मसाले। हमने टमाटर को भी घुमाते हुए गला लेना है और जो मसाले हैं वो भी अच्छे से हमारे कुक हो जाएंगे। तो पाँच मिनट हम इसको इस तरीके से घुमाते हुए चलाएंगे। और इसके बाद इसमें मैंने अदरक और जो लहसुन का पेस्ट है जो दरदरा हमने कर रखा था उसे भी हम डाल देंगे। आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छे से गल गए हैं। इसके बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को धो के रख लिया था। अब इसमें हम चावल ऐड करेंगे। चावल डालने के बाद हम इसको भी अच्छे से पाँच मिनट तक घुमाएंगे या एक मिनट तक ढक्कन ढक के रख देंगे। इससे हमारे चावल है ना वो भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। और साथ में ऐड कर देते हैं हरे धनिया की पत्तियाँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। एंड लास्ट स्टेप हम इस पर पानी ऐड करेंगे। तो बस हमारी खिचड़ी जो है ना बनने के लिए तैयार हो चुकी है। इस पर दो सीटी आने का इंतज़ार करेंगे एंड then ready हो जाएगी। और पानी डालने का तो आपको आइडिया होता ही है, जितना आप चावल में डालते हैं ना उसी हिसाब से आपको खिचड़ी में भी डालना होता है। तो बस इसी तरीके से हमारी खिचड़ी बनके रेडी हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, दो सीटी हो चुकी हैं, हमारी खिचड़ी बनके रेडी हो चुकी है। इसमें से हम पत्ते हटा देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ठंड के मौसम में ना खिचड़ी खाने में अलग ही आनंद आता है। You know दाल चावल बनाने का मन नहीं करता है तो आप गरम गरम खिचड़ी ही बनाइए, खा लीजिए, तो आपका टाइम भी बच जाएगा और आपको बर्तन भी कम धोने पड़ेंगे। तो ये हम महिलाओं के लिए बहुत ही इजी है। तो आप भी ट्राई कीजिए और बनाइए। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ फिर से, तब तक के लिए बाय।